Hello guys, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल सलमान डे में स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करते हैं Realme mobile phone के बारे में। दोस्तों Realme ने भारतीय बाजार में अपने नए स्मार्टफोन realme 9i को भारत में लॉन्च कर दिया गया है, जो कि Realme 8i का अपग्रेड वर्जन है। Realme 9i को भारतीय बाजार में स्नैपड्रैगन 680 प्रोसेसर के साथ लॉन्च किया गया है। स्नैपड्रैगन 680 प्रोसेसर वाला यह भारत का पहला स्मार्टफोन है। Realme 9i को 33 वाट फास्ट चार्जिंग दी गई है। Realme 9i में डुअल स्टीरियो स्पीकर भी दिया गया है। साथ ही इसमें ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप दिया गया है। Realme 9i का मुकाबला Redmi Note 10s और Samsung Galaxy M32s से होगा। तो दोस्तों Realme 9i की कीमत की बात करें तो Realme 9i की शुरुआती कीमत 13,999 रुपये है। इस कीमत में 4 GB RAM के साथ 64 GB storage वाला मॉडल मिलेगा। वहीं 6 GB RAM के साथ 128 GB storage की कीमत 15,999 रुपये है। फ़ोन को प्रिज्म ब्लैक और प्रिज्म ब्लू कलर में 25 जनवरी से खरीदा जा सकता है। तो दोस्तों इसकी बिक्री फ्लिपकार्ट और Realme की साइट के अलावा रियल स्टोर से भी होगा। तो दोस्तों आइए बात करते हैं Realme 9i की स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो दोस्तों Realme 9i में Android 11 आधारित Realme UI 2.0 दिया गया है। इसमें 6.6 इंच का फुल HD+ display दिया गया है। इसका रेजोल्यूशन 2400 × 1080 पिक्सल है। डिस्प्ले का ब्राइटनेस 480 नीट्स और रिफ्रेश रेट 90 हर्ट्ज है। Realme 9i में स्नैपड्रैगन 680 प्रोसेसर दिया गया है, जो कि 6 nm processor पर बना है। इसमें 6 GB RAM के साथ 128 GB UFS 2.2 storage है। फ़ोन के रैम को 11 GB तक स्टोरेज की मदद से बढ़ाया जा सकता है। तो दोस्तों Realme 9i का कैमरे की बात करें तो Realme 9i में 3 रियर कैमरा दिया गया है, जिसमें इसका प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का है। इसका अपर्चर f1.8 है। इसके साथ ही फेज ऑटो डिटेक्शन भी दिया गया है। दूसरा लेंस 2 मेगापिक्सल का है और तीसरा लेंस 2 मेगापिक्सल का मोनोक्रोम है। सेल्फी के लिए फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा दिया गया है। तो दोस्तों Realme 9i की बैटरी की बात करें तो इसमें 5000 mAh की बैटरी दी गई है, जिसके साथ ही 33 वाट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है। दावा है कि 70 मिनट में बैटरी 100% चार्ज हो जाएगा। कनेक्टिविटी की बात करें तो इसमें 4G LTE, dual band WiFi, Bluetooth, GPS, AGPS, USB Type-C और 3.5 mm का हेडफोन जैक मिलेगा। इसमें साउंड माउंटेन फिंगरप्रिंट सेंसर भी दिया गया है। तो दोस्तों आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को कर दें सब्सक्राइब।